हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है books and authors. तो जितनी भी इंडिया से रिलेटेड बुक्स हैं जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी में आई हैं, आ, वो सारी मैंने मैक्सिमम बुक्स इंक्लूड करी हैं। तो जितने भी आपके competitive Exams हैं, जैसे कि R R B N T P C हो गया, SSC हो गया, ठीक है, या रेलवेज़ के जो एग्ज़ाम हो गए, वहाँ पे आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो, क्योंकि एक आ, दो या तीन से क्वेश्चन कई बारी बुक्स के ऊपर आ जाते हैं। तो let's start. या सबसे पहली बुक है turbulence and triumph the Modi years. तो इसके राइटर हैं Bharati S Pradhan and Rahul Agarwal. Next is anthology of great Indian poems, इसके ऑथर हैं Abhay Kumar. Suhel Dev the king who saved India, इसके ऑथर है अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी ने दो ट्रायोलॉजी और लिखी हैं, एक रामचंद्र सीरीज़ है उनकी और एक शिवा ट्रायोलॉजी है, ठीक है। तो ये लेटेस्ट आप बोल सकते हो अमीश त्रिपाठी की बुक है जो कि 2020 में लॉन्च हुई थी, Suhel Dev the king who saved India. Next is a promised land, Barack Obama, ये यूएसए के फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं। उसके बाद one arranged murder, sorry one arranged murder, ये चेतन भगत ने लिखी है, ठीक है। आ, इन्होंने और भी कई सारी फेमस बुक्स लिखी हैं और इनकी बुक्स के ऊपर कई सारी मूवीज़ भी बनी हैं। Three idiots was one of them. Next is happy for no reason, ये देखिए जो टी सॉरी जो एक्ट्रेस है, इंडियन फिल्म एक्ट्रेस मंदिरा बेदी के ऊपर ये किताब है, ठीक है, और उन्होंने भी इसमें थोड़ा सा सहयोग दिया है। तो ये किताब लिखी है मंदिरा बेदी और सत्यदेव बर्मन ने। Next is a brutal hand, इसको ये एक तरह के आप बोल सकते हो कि क्राइम थ्रिलर है और इसको रवि सुब्रमण्यम ने लिखी है। नेक्स्ट is a burning, ये लिखी है मेघा मजुमदार ने। उसके बाद थिंक लाइक अ मॉन्क, ये लिखी है जय शेट्टी ने। Next is Delhi riots 2020 the untold story, ये लिखी है तीन लोगों ने मिलके, मोनिका अरोड़ा, प्रेरणा मल्होत्रा एंड सोनाली चितलकर, ठीक है। ये बुक काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रही थी कि इसको लॉन्च करने से इसकी आ, मना कर दिया गया था, ठीक है। काफ़ी सारे इसमें लीगल इश्यूज चले थे। तो ये बुक तीन लोगों ने मिलकर लिखी है, जो दिल्ली में भी राइट्स हुए थे 2020 में, उसके ऊपर है। उसके बाद हंटेड बाय the sky, ये लिखी है तनाज भतेना ने। नेक्स्ट is Jaipur journals, इसको लिखा है नमिता गोखले ने। उसके बाद the India way, S Jaishankar, S Jaishankar Jaishankar जो कि इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स अफेयर्स मिनिस्टर हैं, ये किताब उन्होंने लिखी है, ओके। उसके बाद Jinn patrol on the purple line, ये लिखा है दीपा अन्नपर्णा ने, Annapara sorry. Next is living and other stories, इसको लिखा है शोभा डे ने। uh, ये बुक वन है लॉकडाउन लिएसन की, राइट, तो ये आपको याद रखना है। एंड गेम एस हुसैन जैदी ने लिखी है ये बुक, ओके।
उसके बाद Naoroji pioneer of Indian nationalism, ये लिखी है दिनयार पटेल ने। उसके बाद है Vijayant at Kargil the biography of war hero colonel, इसको लिखी है कर्नल वी एन थापर और नेहा द्विवेदी ने। फिर है quest for restoring financial stability in India, इसके ऑथर है वायरल वी आचार्य। उसके बाद फुल इंडियाज, जितने भी इंडिया के वॉर्स हुए हैं 1972 से लेकर 2020, ये इसके ऊपर ये बुक है और इसको लिखा है अर्जुन सुब्रमण्यम ने। Next is portrait of power, इसको लिखा है एन के सिंह ने। ओके, उसके बाद आज़ादी, फ्रीडम, फैसिज्म और फिक्शन, ये लिखी है अरुंधति रॉय ने। ठीक है, इनकी एक और बुक थी आ, तो उन, उसके लिए इन्हें मैन बुकर प्राइज़ भी मिला था। तो ये इंडिया की काफ़ी फेमस राइटर है। द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, ये लिखी है रामचंद्र गुहा ने। ठीक है, इन्होंने एक और बुक लिखी थी आ, इंडिया आफ्टर गांधी, तो ये भी काफ़ी फेमस हिस्टोरियन है रामचंद्र गुहा, तो इनकी बुक है द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट। उसके बाद Invertonomics eight ideas to transform India, इसको लिखा है गुरमीत सिंह चौहान ने। उसके बाद रॉ के ऊपर एक किताब है a history of India's covert operations, इसको लिखा है यतीश यादव ने, जिनको क्राइम सस्पेंस और थ्रिलर मूवीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है वो ये बुक पढ़ सकते हैं। उसके बाद असुरा टेल्स, ये बच्चों के लिए किताब लिखी है आनंद नीलकंठन ने। ओके, बुक का वैसे नाम है the very extremely most naughty Asura tales for kids, right. उसके बाद क्रिकेट ड्रोन, ये लिखी है जतिन परांजपे ने। ओके, और इसमें एसेज हैं सचिन तेंदुलकर, सुनील गावस्कर, राहुल द्रविड़ और भी जितने भी क्रिकेट के लेजेंड हैं उनके एसेज हैं इस, इस बुक में। उसके बाद खालिस्तान कॉन्स्पिरेसी, जो कि एक ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था जहाँ पे जरनैल सिंह भिंडरांवाले को आप बोल सकते हो कि उनका असैसिनेशन हुआ था, तो ये I mean ये बुक उसी से रिलेटेड है, जी बी एस सिद्धू ने इसको लिखा है। ओके, उसके बाद night of the restless spirits, इसको लिखा है सरप्रीत सिंह ने। एमनेस्टी, एमनेस्टी बुक है अरविंद अडीगा की। ठीक है, इनको मैन बुकर प्राइज मिला था द वाइट टाइगर के लिए। उसके बाद the man who learn to fly but could not land, ये लिखा है टेकोम पोइल राजीवन ने। ठीक है, और इसको ट्रांसलेट किया है पीजे मैथ्यू ने, right. Next is rising heat, इसको लिखा है पेरुमल मुरुगन ने। उसके बाद है mister prime minister we shrank the dragon, इसको लिखा है प्रदीप गुहा ने, राइट। फिर journey to the forbidden city, इसको लिखा है दीपा अग्रवाल ने। उसके बाद है टाइमलेस टेल्स फ्रॉम मारवाड़, ये लिखा है विजयधान देथा ने। ठीक है, राजस्थान में जो मारवाड़ जगह है वहाँ की जो टेल्स हैं, कुछ छोटी छोटी कहानियाँ, वो इसमें इंक्लूडेड हैं। उसके बाद लव होप एंड मैजिक, ये है बुक आशीष बागरेचा की।
फिर है the new world disorder and the Indian imperative, ये बुक लिखी है शशि थरूर और समीर सरन ने। शशि थरूर की एक और कई सारी बुक्स लिखी हैं शशि थरूर ने। अभी थोड़े दिन पहले ही, इससे पहले जो उनकी बुक आई थी वाई I am Hindu, वो थी, ठीक है। How to be a writer, ये लिखी है रस्किन बॉन्ड ने, ये भी काफ़ी फेमस राइटर है इंडिया के। उसके बाद इंडियाज़ फाउंडिंग मोमेंट, ये लिखी है माधव खोसला ने। इसमें उन्होंने बताया है जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बारे में इन्होंने इसमें बताया है। तो गाइस थैंक यू, आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।